हलो इविर्वन इस वीडियो में हम लोग सौर्य मंडल के बारे में जानेंगे सौर्य मंडल सौर्य और कई ग्रहों उपग्रहों तता अन खोगोली पिंडों का परिवार है जिसे सौर्य परिवार भी कहते हैं हमारा सौर्य सौर्य परिवार का मुख्या है और इसके केंदर में स्थित हैं सबसे पहले निकोलस कॉपनिकस ने पंदर सो तिराली से स्वी में सौनपड़ाली की खोज कि अंतराश्टिक खोज संग आई ए यू ने 2006 में ग्रहों के संब्द में एक नई परिभासा दी जिसके अनुसार अब सौरे मंडल में प्रित्वी सहित कुल आठ ग्रह हैं यह हमारा सौरे मंडल है जिसमें कि हम सुरज के साथ ग्रहों को और धूम केतों को और एस्ट्रॉइट को देख सकते हैं हम बाह या जोवियन ग्रह आंत्रिक ग्रहों के उधार होंगे बुद्ध, शुक्र, प्रित्वी और मंगल जबकि जोवियन ग्रह के उधार होंगे ब्रश्पति, सनी, अरूड और वरूड अगर हम सुरे से दूरी के अनुसारिन का क्रम देखें तो वो कुछ इस प्रकार है बुद्ध, शुक्र, प्रित्वी, मंगल, ब्रश्पति, सनी, अरूड और वरूड अगर आकार में विद्धिक एतनुसारिन का क्रम देखें तो वो है बुद्ध, शुक्र, प्रित्वी, वरुण, अरुण, सनी और ब्रश्पति यहाँ पे हम साइच को देख सकते हैं कि ब्रश्पति हमारे ग्रव प्रित्वी से कितना बड़ा है आगे देखते हैं पार्थिव तथा जोवियन ग्रह में अंतर पार्थिव ग्रह का निर्मार सुरे के निकट हुआ है सुरे के निकट होने के कारण पार्थिव ग्रह का तापमान अत्यधिक होता है और सुरे के पास होने के कारण सर वायू जो है अत्यधिक सक्तिसाली होती है जिससे कि पार्थिव ग्रह की जो धूलकड और गैस होती है इसको ये उड़ा कर ले जाती है पार्थिव ग्रह आकार में छोटे होते हैं अनकी गुर्ता कशड सकती भी कम होती है जो पार्थिव गरह होते हैं। इन पर भारी धातु जैसे लोहा और निकिल अत्तिदिक मत्रा में पाये जाते हैं। और अगर पार्थिव गरह की बात करें, तो जितने भी ठोष गरह हैं। जैसे कि बुद्ध, शुक्र, पित्वी और मंगर ये सभी पार्थिव ग्रह के उधारणे। अगर जोवियन ग्रह के बात की जाए, तो इनका रिमाज सुरज से बहुत ज़्यादा दोरी पर हुआ है, इसके करण इनका तापमान पार्थिव ग्रह के तुलना में काफी कम होता है, और इनके उपर सुरवायू का प्रभावी कम पड़ता है, जिसके करण यहाँ पे धूलकर और गैसों की अधिकता होती है, जोवियन ग्रह आकार में बड़े हैं, इसलिए इनकी गुर्तवा करशड सकती भी बहुत अधिक होती है, यह जोवियन ग्रह शभी गेश्य ग्रह के उधारण होते हैं, जैसे की ब्रश्पति, सनी, वरूड और अरूड, एक एक करके अब ग्रहों के बारे में हम लोग दिखते हैं, पहला है बुद्ध, जिसे हम मरकर ही कहते हैं, बुद्ध की कच्छी गति सरवाधिक है, जो कि 48 कीमी परती सेकंड है, बुद्ध का तापांतर भी सरवाधिक है, यहाँ पर दिन अत्यधिक गर्म लगभग 427 डिगरी से सलसियस तक होता है, और रातें बरफिली होती है, जहाँ पर की टंपरेचर माइनेस 113 डिगरी सलसिय होता है, बुद्ध का अपना कोई पगर नहीं है, और बुद्ध आकार में प्रित्वी से लगभग 18 गुना छोटा है, अगला गरह शुक्र, यह प्रित्वी के सरवाधिक निकट है, और यह शुर्य और चंदमा के बाद तीसरा सरवाधिक चमकिला खगोली पिंड है, यह आ इसे साच का तारा तथा भूर का तारा भी कहते हैं, शुक्र के वाई मंडल में 95-95 प्रशंट तक करबन डायक्साइड होने के कारण, यहां पर प्रेसर कूकर जैसे इस्तिति होती है, यहां का तापमान बहुत ज़्यादा होता है, यह सौर्य मंडल का सबसे गर्म ग्रह है, और इसका औसत आपमान 462 डिग्री सेल्सियस रहता है, शुक्र का भी कोई उपग्रह नहीं है, और यह 225 दिनों में सुर्य का एक चक्कर पूरा करता है, शुक्र अपने अक्ष पर एक चक्कर लगाने में 243 दिन का समय लेता है, जिसके कारण सौर्य मंडल के अन्न ग्रहों जहां पर जिवन है, पानी के अधिक्ता के कारण इसे निला ग्रह भी कहते है, प्रित्वी पार्थिव ग्रहों में सबसे बड़ा है, और आकार में सौर्य मंडल का पांचमा सबसे बड़ा ग्रह है, प्रित्वी अपने अक्ष पर साड़े 30 डिगरी जुकी हुई है, तथा दुर्वों पर थोड़ी चिप्टी है, प्रित्वी की इस बीसेस आकर्ति को भू आप कहते हैं, प्रित्वी को सुर्य का एक चक्कर लगाने में 100 वर्ष का समय लगता है, 100 वर्ष में 365 दिन, 5 घंटे, 48 मिनट और 46 सेकंड होते हैं, प्रित्वी का केवल एक उपग्रह है, ज 287 दिनों में पूरा करता है, और अपने अक्ष पर 25 डिगरी जुके होने के कारण, लगभग 24 घंटे, 37 मिनट में अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करता है, आरन आक्साइट के अधिक्ता करण या लाल रंग का दिखाज देता है, इसलिए इसे लाल गरह भी कहते हैं, मं वोस और डिमोस है, जिसमें डिमोस स्वार मंडल का सबसे चोटा गरह है, स्वार मंडल का सबसे उचा परवत, निक्स ओलंपिया और सबसे बड़ा ज्वाला मुखी परवत, ओलंपिया मोंस, मंगल गरह पर ही इस्तित है, ब्रेश्पति, यह स्वार मंडल का सबसे बड़ा और भारी ग्रह है यह सुरी की प्रिक्रमा में 12 वर्ष का समय लगाता है तथा अपने अक्ष पर 9 घंटे 56 मिनिट में एक शक्कर लगाता है ब्रस्पति के पास सरवाधिक 79 उपग्रह हैं जिनमें से अधिकान्स चोटे याकार के हैं गैनिमीड केलेश्टो लो तथा यूरोप ब्रस्पति के कुछ बड़े उपग्रहों के नाम है जिसमें गैनिमीड स्वर्य मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है लो या जिसे आयू नाम से भी जानते हैं स्वर्य मंडल का सबसे ज्यादा जाला मुखी वाला खगोली पिंड है ब्रस्पति के बड़े आकार के करण इस उसके वाई मंडल में हाइड्रोजन हीलियम मेथेन और अमोनिया गैस पाई जाती है ब्रस्पति ग्रह को लगुस और तंत्र भी कहते हैं ब्रस्पति ग्रह के बारे में ज्यादा ध्यन करने के लिए 2011 में नासा द्वारा जुनोयान भेजा गया था चित्र में हम लोग इस यह तीसा सबसे बड़ा ग्रह है जिसकी खोच सर विलियन हरसल ने 1781 में की थी अरूड ग्रह सुरी की प्रेक्रमा करने में 84 वर्स का समय लेता है जबकि अपने अक्ष पर एक चक्कर लगाने में 17 घंटे और 14 मिनिट का समय लेता है अब तक अरूड ग्रह के 27 उपग्रह की खोच की जा चुकी है जिसमें टैटेनिया सबसे बड़ा उपग्रह है अरूड के वाई मंडल में मिथेन के अधिक्ता के कारण यह हरे निले रंका दिखाई देता है अरूड अपने अक्ष पर 82 डिग्री जुका है जिसके कारण इसे लेटा हुआ अगर भी कहते हैं सुर्य से दूरी के क्रम में आठवे नंबर पर आता है यह सुर्य की प्रेक्रमा करने में 64.8 वर्स यानि लगभग 165 वर्स का समय लेता है यह अपने अक्ष पर एक चक्कर 17 घंटे में पूरा करता है अब तक वरूड के 14 अपग्रह की खोच की जा चुके जिसमें का वह चेत्र जहां पर प्रित्वी के जैसे ग्रह की सतर न तो बहुत ठंडी हो और नहीं बहुत गर्म हो अर्थात उस पर जीवन की संभाव ना हो उस स्थान को गोल्डी लाक्सी जोन कहते हैं जैसा कि हम चेत्र में देख पार है कि हमारी जो प्रित्वी है वो ग्रीन जोन इसे ही हम क्या बोलेंगे गोल्डी लॉक्स जुन आगे आता है बौने ग्रह देखे यह हमारा चंद्रमायमून जिसके साथ बौनो ग्रह की तुलना की जा रही है कि वह आकार में चान से कितने छोटे हैं अंतराष्टी खगोल संग ने एक बौने ग्रह के लिए चार मापदन निर्धायत किये हैं पहला यह सुरी के चारो और प्रक्रमा करता हो दूसरा यह कोई उपग्रन हो तीसरा यह अपने कच्छा के चारो और के छेतर की प्रक्रमा को पूरा न कर पाया हो चोथा उसका दिर्धमान कम से कम इतना हो कि अपने गुर्तवा कर्शड के कारण उसका अकार लगभग गोल हो गया हो तथा वो अपने पडोसी पिंडो के कच्छा को न लागता हो आई ए यू वर्तमान में पांच बौने ग्रहों को मानिता देता है जिसके नाम है सेरेस, प्लूटो, हैमिया, माके-माके और एरिस सेरेस मंगल और ब्रस्पति ग्रह के बीच मुक्य चोध ग्रह बेल्ट में इस्तित है जबकि बाकी कुईपर बेल्ट में इस्तित है सेरेस सभी बौने ग्रहों में सबसे छोटा है जबकि प्लूटो सभी बौनो ग्रह में सबसे बड़ा है कुईपर बेल्ट का चितरिस में हम देख सकते हैं और प्लूटो कुईपर बेल्ट के लगबग बाहर से गोमते हुए एक चक्कर को पूरा करता है आगे हम लोग देखते हैं धूम केतू या पुछल तारे के बारे में धूम केतू सवरमंडली यह निकाय है जो पत्थर धूल बर्फ और गैस से बने हुए चोटे-चोटे खंड होते हैं यह ग्रहों के समान सुरी के प्रिक्मा करते हैं जब कोई धूम केतू सुरी के पास आता है तो गर्म होने के कारण इससे गर्म गैस की फुहार निकलने लगती है तब इससे हम पुछल तारा कहते हैं कि पुछल तारए की पूछ हमेशा सूरज के बीप्रीत दिशामेर रती हैं है ली नम पूछल तारा प्रतिक 76 वर्ष में बप्रित्वी से दिखाये दिखाए देता है जो कि सबसे कम समय में बप्रित्वी के पास से गुजनने वाला धूम केतु है धूम केतु के तीन भाग होते हैं नाभी, कुमा और पूच ये धूम केतु का चितर है आगे हम लोग देखते हैं छुदरगड उल्लका तथा उल्लका पिंड क्या होते हैं अंतिच में ऐसी वस्त्वी हैं जिनका कार धूल के कड़ से लेकर छोटे चुदरगड हो तक होता है जैसे कि अंतिच की चट्टान इसे हम चुदरगड क्याते हैं जब चुदरगड प्रित्वी के वाई मंडल में प्रिवेस करते हैं तो उन्हें उल्लका कहा जाता है लेकिन अगर कोई चुदरगड प्रित्वी के वाई मंडल में प्रिवेस करके जमीन से टकराता है तो उसे उल्लका पिंड कहते हैं यह चित्र है जो कि उल्लका पिंड प्रित्वी पर गिरे हैं और विज्ञानिकों ने उन्हें सोध के लिए अपने पास रखा हुआ तो आज के लिए इतना है मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जहन बंदे मातलाइब